शद्दा कपूर का बॉइफेंड रोहन शेस्ता के साथ उनका ब्रेक अप हो गया है चार साल से डेट करने के बाद आखीर दोनों के अलग होने का क्या कारण रहा होगा आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल से जल सब्सक्राइब करें कहा जाता है कि शद्दा कपूर का परिवार रोहन को काफी पसंद करता है शद्दा कपूर और रोहन बच्पन से ही दोस्त रहे हैं और दोनों एक ही साथ पले बड़े हैं उनका दोनों का परिवार आपस में एक अच्छा बॉन्ड भी शेयर करता है शद्दा और रोहन पिछले चार साल से एक दूसरे को डेट कर रहा है हाला कि दोनों के रिलेशन के बारे में उन्होंने ऑफिशियली कुछ भी नहीं कहा है अक्सर दोनों को डिनर डेट्स पर देखा गया है अब हाली में बॉलिबर एक्टर शद्दा कपूर के परसनल लाइप को लेकर एक शौकिंग खवर सामने आ रही है पता चला है कि उनके सेलिबर्टी फोटोगापर बॉइपेंट रोहन शेस्ट से ब्रेक अप हो गया है जबकि दोनों चार साल से एक साथ थे लेकिन अब दोनों की राहे बिल्कुल अलग है कई वार मीडिया ने शद्दा से पूछने की कोशिश किये कि इसके पीछे क्या बज़े है जबकि अशली बज़े अभी तक पता नहीं चली है रोहन ने शद्दा कपूर का बड़े गोवा में अटेंड ही नहीं किया ता और सेलिबरेट भी नहीं किया जबकि रोहन उस दिन फ्री था कई रिपोर्ट में ये भी बता चला है कि कपल की जो गड़वड़ी है वो जनवरी से ही चल रही थी उनके भी काफी टाइम से जगड़ा चल रहा था और फरवरी में तो दोनों ने अपने रास्ते ही अलग कर लिये थे दोनों का परिवार ही दोनों के रिलेशन को लेकर काफी खुश थे और दोनों ही पसंद करते थे पर अब अचानाक उनके बीच ऐसा क्या हुआ होगा जो ये ब्रेक अप हो गया है क्योंकि अभी कुछ दिन पहले ही रोहन के साथ श्रदा की शादी तक की बाद भी मीडिया में खुब आ रही थी पर अब उनके ब्रेक अप को लेकर काफी चर्चा में है आपका क्या विचार है इस कपल के बारे में आप मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताईएगा आज के लिए इतना ही मिलते हैं नेक्स वीडियो पर वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा थैंक यू दोस्तो